नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे बारिश को लेकर। मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। बिहार में अब बादलों ने अपना डेरा डाल दिया है। बता दें कि प्रदेश में न्यूनतम तापमान में लगातार वृद्धि हो रही है। पिछले 24 घंटे में अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की गई है, लेकिन अब आसमान में बादल अगले 24 घंटे में घिरेंगे और वह सघन भी होते चले जाएंगे। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि मंगलवार और बुधवार को प्रदेश में बारिश हो सकती है। प्रदेश में कई जिलों में तापमान में दो से चार डिग्री तक का पारा जो है वह नीचे लुढ़का है। इधर मौसम विभाग का कहना है कि दिन के अधिकतम तापमान में 16 से 18 डिग्री सेल्सियस के बीच में रहने के साथ ही शीतलहर चलने के भी आसार हैं। इसमें मंगलवार और बुधवार को कई इलाकों में बारिश होने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी हवा का प्रभाव बना हुआ है। वहीं दक्षिण पश्चिम बिहार के ऊपर चक्रवाती सिस्टम बना हुआ है। इन सभी मौसमी असर के कारण मंगलवार को प्रदेश के ज़्यादातर हिस्सों में आकाश में बादल छाए रहने के आसार हैं और मौसम शुष्क बना रहेगा। बता दें कि प्रदेश के कुछ हिस्सों में दो दिन आज और कल हल्के से मध्यम बारिश होने की संभावना है। साथ ही मेघ गर्जन और बिजली यानी कि आकाशीय बिजली चमकने के पूरे आसार मौसम विभाग की तरफ से बताए गए हैं। पटना मौसम विभाग की माने तो प्रदेश में सतह से जीरो दशमलव नौ किलोमीटर ऊपर पूर्वी एवं दक्षिणी पूर्वी हवा का प्रभाव बना हुआ है। वहीं एक चक्रवाती सिस्टम और क्षेत्र दक्षिणी पश्चिमी बिहार के ऊपर बना हुआ है, जो कि समुद्र तल से 1.5 किलोमीटर तक विस्तारित है। इन सभी मौसमी प्रभाव के कारण मंगलवार और बुधवार को प्रदेश के अधिकतम हिस्सों में आकाश में बादल छाए रहेंगे और कई हिस्सों में बारिश की भी संभावना जताई गई है। ऐसे में मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं अगर हम तापमान की बात करें तो 24 घंटे के दौरान मौसम शुष्क रहेगा। सोमवार को प्रदेश में 11 से 13 डिग्री सेल्सियस के बीच में न्यूनतम तापमान रहा और 23 से 25 डिग्री सेल्सियस के बीच में अधिकतम तापमान दर्ज किया गया। उनतीस दिसंबर को दिन में अधिकतम तापमान जो है 16 से 18 डिग्री सेल्सियस के बीच में रहने के साथ साथ शीतलहर चलने के पूरे आसार जो है वो बताए गए हैं। आठ दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस के साथ गया प्रदेश का सबसे ठंडा जिला या कह लें कि शहर जो है वो रहा। और ऐसे भी गया जो है तापमान के मामले में यदि हम कह लें कि गर्मी के दिनों की बात करें तो वहाँ सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है और ठंड में भी जो है सबसे ज़्यादा ठंड जो है वो गया में पड़ती है। तो ऐसे में मौसम विभाग ने साफ तौर पे अलर्ट जारी कर दिया, जिसमें उन्होंने कहा है कि आने वाले दो दिनों में जो है हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। साथ ही साथ आकाशीय बिजली भी चमकने की बात जो है वह मौसम विभाग की तरफ से की गई है। अगर हम मौसम विभाग की और भी थोड़ी सी अगर पीछे चले तो उसमें मौसम विभाग ने साफ तौर पे किसानों को हिदायत देते हुए मौसम विभाग ने कहा था कि आप अपनी फसलों को जो है सुरक्षित स्थान पर रखने ताकि बारिश में उसका नुकसान जो है किसानों को उठाना ना पड़े। इधर किसानों का कहना है कि चना और दलहनी जो फसलें हैं उसको लेकर अगर बारिश होती है तो थोड़ी बहुत जो है उन्हें राहत मिलेगी, लेकिन धान की कटाई अगर हो रही है या फिर धान खेत में है तो ये बारिश के कारण यहाँ पे नुकसान उठाना पड़ सकता है। बिहार और बिहार से जुड़े हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।